तो वेलकम class 11th, आप सबका स्वागत है आज की नई वीडियो में। आज हम डिस्कस करेंगे अपने भारतीय संविधान की प्रस्तावना। इसे उद्देशिका भी बोल देते हैं या इंग्लिश में बोलते हैं the PREAMBLE OF INDIAN CONSTITUTION। तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं कि प्रस्तावना के बारे में क्या-क्या टॉपिक्स और क्या-क्या बातें या क्या-क्या क्वेश्चंस आपके सामने आ सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। मैं हूं विक्रांत, आप देख रहे हैं political science 90 plus marks. तो 11th क्लास सबसे पहले हमें पढ़ना है जो हमारी प्रस्तावना की विशेषताएं हैं, characteristics and features of Indian PREAMBLE। इसमें मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा ज़रूर से आप वीडियो के साथ साथ अपनी एक PREAMBLE या प्रस्तावना जो आपकी बुक के पहले पेज पर ही लिखी होती है उसे ज़रूर निकाल के रखें, क्योंकि इसके हर शब्द से एक विशेषता या करेक्टरिस्टिक्स निकलती है। तो सबसे पहला वर्ड आता होगा हम भारत के लोग। इस लास्ट पे फिर देखोगे इस प्रस्तावना को अधिनियमित, अंगीकृत, आत्मप्रेरित करते हैं। मतलब इस देश के संविधान को इस देश की जनता ने खुद ही अपने आप अपनाया है, बनाया है, इसको आत्मप्रेरित खुद को समर्पित कर दिया है। इसके अंदर किसी का कोई योगदान नहीं है या किसी ने कोई प्रभाव नहीं डाला है। मतलब चाहे सारी शक्तियों का इस्तेमाल कार्यपालिका करे, व्यवस्थापिका करे या न्यायपालिका करे और अपना अपना शक्तियों का पूरा काम करे, लेकिन उन सबको शक्तियां किससे मिलती है? संविधान से। और संविधान के अंदर स्पष्ट है इस प्रस्तावना में कि अंतिम सत्ता या अंतिम शक्ति, जो देश की सबसे बड़ी शक्ति है, अंतिम सत्ता, लास्ट पावर, वो पब्लिक में या जनता में ही है। तभी इसमें लिखा गया हम भारत के लोग, कहीं नहीं लिखा इसमें न्यायपालिका, कार्यपालिका, ना, हम भारत के लोग, we the people of India, मतलब हमारे पास है पावर, इस पूरे देश की जो जनता है इसके अंदर अंतिम सत्ता, लास्ट पावर रहती है। यह है इसकी पहली विशेषता या करेक्टरिस्टिक्स। अब बढ़ते हैं दूसरे की तरफ। तो 11th क्लास आपके सामने दूसरी विशेषता, दूसरा करेक्टरिस्टिक्स में आपके सामने प्रस्तावना में पांच शब्द आ रहे होंगे। संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, लोकतंत्र, गणराज्य। अब इन शब्दों का अर्थ और इनके अर्थों की विशेषताएं, मीनिंग और करेक्टरिस्टिक्स, इन पूरे वर्ड्स का इसके लिए डिटेल में एक वीडियो में पहले ही बना चुका हूं, जिसमें फिलोसफी ऑफ indian constitution या भारतीय संविधान के दर्शन पढ़ाया हुआ है। उस वीडियो में इन सब का पूरा डिटेल में बहुत आराम से समझाया है, हिंदी में भी इंग्लिश में भी। तो उस वीडियो का लिंक मैं आई बटन में छोड़ रहा हूं, अगर किसी को वो नहीं देखा तो ज़रूर से वो देखना, क्योंकि उसमें इन सब का मतलब आ जाता है। लेकिन अब इन पांचों वर्ड का मीनिंग आपको यहां भी अगर विशेषताएं में आ जाए तो दूसरा पॉइंट डालकर A B C D E लिखकर इन पांचों वर्ड का मीनिंग लिख देना है, और मीनिंग के बारे में पूरा डिटेल में मैंने उसको बताया गया है। तो ये बनती है आपकी दूसरे पॉइंट की या दूसरी विशेषताएं। याद रखना उस वीडियो में से ज़रूर से इनका मीनिंग वगैरह लिख देना, कहीं ऐसा ना हो कि यही लिखकर छोड़ दो। इन शब्दों का मतलब और इनकी विशेषता आपको बतानी है।
ठीक है, अब हो गई दो विशेषताएं, बढ़ते हैं तीसरे की तरफ। तो 11th क्लास प्रस्तावना में नेक्स्ट आता है पांच उद्देश्य। इसकी विशेषताओं में पांच उद्देश्य या यूं कह लो कि आदर्श, फाइव ऑब्जेक्टिव एंड आइडियल्स या यूं कह लो कि प्रिंसिपल्स, इनके ऊपर ही बात की गई है। पांच कौन-कौन से हैं, उसमें पहला है न्याय। फर्स्ट वर्ड आपने देखा होगा प्रस्तावना में है न्याय। अब न्याय कौन-कौन से लेवल का है, स्तर का है। पहला है सामाजिक न्याय। सामाजिक मतलब कि सोशल जस्टिस, मतलब किसी भी व्यक्ति के साथ या पर्सन के साथ धर्म, भाषा, जाति, लिंग के आधार पे, बेस पर समाज में सोशल लेवल पर, सामाजिक स्तर पर किसी भी प्रकार का भेदभाव या यूं कह लो कि डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जाएगा। तो इस प्रकार सामाजिक न्याय की स्थापना की गई है। यह है पहली विशेषता, इसका न्याय का पहला कारक या फैक्टर। दूसरा आर्थिक, इकोनॉमिक, सभी को विकास के समान अवसर मिलेंगे, नौकरियों में समानता मिलेगी और यहां तक कि सरकार भी इस तरह की कोशिश करेगी कि सभी की न्यूनतम आवश्यकताएं, बेसिक एमिनिटीज पूरी की जाएं, ताकि किसी के साथ भी आर्थिक स्तर पर या आर्थिक लेवल पर, यूं कह लो कि आर्थिक क्षेत्र में आए, इकोनॉमिक रीजन में आर्थिक स्तर पर कोई शोषण या एक्सप्लॉयटेशन ना हो सको। सभी के साथ इक्वल व्यवहार या बिहेवियर या यूं कह लो कि समान व्यवहार आर्थिक स्तर पर किया जाएगा। नौकरी हो, चाहे उसके व्यवसाय हो, चाहे किसी भी क्षेत्र में वो काम कर रहा है, इकोनॉमिक क्षेत्र में, रीजन में, उसको अपने काम करने का, काम करके अपने जीविका जुटाने का, अपनी बेसिक एमिनिटीज़ को लिए प्राप्त करने का, जस्टिस करने का पूरा अधिकार दिया गया है। उसमें किसी के साथ, किसी के साथ भी इकोनॉमिक लेवल पर कोई भेदभाव या डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जाएगा। तीसरा है पॉलिटिकल लेवल, पॉलिटिकल जस्टिस या यूं कह लो राजनीतिक न्याय। तो राजनीतिक स्तर पर भी किसी के साथ अन्याय ना हो, तो सभी को, पहले भी पढ़ाया था फिर बता रहा हूं, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार दिया गया है, अडल्ट फ्रेंचाइज, सभी को मत देने का अधिकार है, 18 वर्ष की आयु के बाद भेदभाव, बिना किसी भेदभाव को सभी को चुनाव लड़कर जीतने का अधिकार है, जीतकर प्रतिनिधि बनने का अधिकार है और देश के शासन में भाग लेने का अधिकार है। तो ये सारे राइट्स, अधिकार जितने भी पॉलिटिकल है, ये सभी को बिना किसी भेदभाव, विदाउट एनी डिस्क्रिमिनेशन दिए गए हैं, चाहे राइट टू वोट हो, राइट टू इलेक्ट हो, राइट टू विन हो और right to participate in politics हो, इसमें किसी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं किया गया है। तो इस प्रकार पहला जो उद्देश्य है वो न्याय की स्थापना, न्याय मतलब जस्टिस के एस्टेब्लिशमेंट या उसे प्राप्त करना है, उसे गेट करना है, ये सबसे बड़ी बात है न्याय। तो पांच उद्देश्यों में पहला आपने पढ़ लिया न्याय, न्याय भी सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक। अब बढ़ते हैं दूसरे की तरफ, पांच में से दूसरे की तरफ। तो class 11th पांच उद्देश्य और आदर्श में नेक्स्ट पॉइंट है विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म, उपासना की स्वतंत्रता, freedom of thought, expression, belief या फेथ, कुछ भी कह सकते हो, रिलीजन एंड वर्शिप। मतलब आपको पांच इन क्षेत्रों में पूरी तरह की स्वतंत्रता या फ्रीडम या लिबर्टी दी गई है। आप कोई भी विचार रख सकते हैं, उन विचारों की अभिव्यक्ति कर सकते हैं, अपने विश्वास के अनुसार किसी भी धर्म को, अपने विश्वास के अनुसार जो भी आप मानते हैं, किसी भी धर्म को अपना सकते हैं, ना केवल अपना सकते हैं, उसका प्रचार प्रसार कर सकते हैं और उसी धर्म के अनुसार जैसे भी पूजा अर्चना करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। मतलब आपको इन पांचों क्षेत्रों में पूर्ण स्वतंत्रता, फुल लिबर्टी या फ्रीडम दी गई है। मतलब आप इन क्षेत्रों में आपके ऊपर सरकार या कोई भी शासन का अंग किसी प्रकार का प्रतिबंध या किसी प्रकार की रोक नहीं लगा सकता। पर याद रखना, ये सब स्वतंत्रता का मतलब यही है कि ये आप इस्तेमाल करेंगे तो राष्ट्रीय हित या यूं कह लो कि राष्ट्र से ऊपर जाकर नहीं कर सकते। जैसे कि आप कोई भी विचार रख सकते हैं पर यह नहीं बोल सकते कि भारत के खिलाफ कुछ बोल सकते हैं, एक्सप्रेशन कर सकते हैं लेकिन भारत के खिलाफ नहीं बोल सकते। सरकार के खिलाफ तर्कसंगत लॉजिकल आलोचना, क्रिटिसिज्म कर सकते हैं लेकिन देश के खिलाफ नहीं कर सकते। ऐसी चीजें के लिए कुछ ना कुछ प्रोविजन या प्रावधान बना दिए जाते हैं कानून के तौर पे। लेकिन भारत में जितनी खुली फ्रीडम या ओपन फ्रीडम या कह लो स्वतंत्रता दी गई है, बहुत कम देशों में इतनी ज़्यादा दी जाती है। आप सरकार के खिलाफ बोल सकते हैं, लिख सकते हैं, आलोचना कर सकते हैं, क्रिटिसिज्म कर सकते हैं, कोई भी विचार को अपना सकते हैं, रख सकते हैं, अपने विचारों को अभिव्यक्त एक्सप्रेस कर सकते हैं, विश्वास रख सकते हैं, मान सकते हैं, आपको जो मानना है मानो। धर्म और उपासना, कोई भी रिलीजन को मान सकते हैं, उसका प्रचार प्रसार प्रोपेगेंडा भी कर सकते हैं और उसके अनुसार उपासना, उपासना मतलब कि वर्शिप। अगर कोई हिंदू है तो पूजा कर सकता है, मुस्लिम है तो नमाज पढ़ सकता है, ऐसे ही गुरुद्वारे में जाकर जो पूजा जैसी करते हैं सिख वो, वो ऐसे कर सकते हैं, ईसाई चर्च में जाके पूजा कर सकते हैं। तो इस चीज़ की पूरी फ्रीडम दी गई है। तो पांच उद्देश्य और आदर्श में दूसरा ये वाला उद्देश्य और आदर्श आता है इसकी विशेषताओं का। अब बढ़ते हैं तीसरे की तरफ। तो इलेवेंथ क्लास पांच उद्देश्य और आदर्श में जो सी पॉइंट है, थर्ड है, वो है प्रतिष्ठा और अवसर की समानता, equality of status and opportunity. Basically इस पूरी विशेषता में आपको आर्थिक क्षेत्र, इकोनॉमिक एरिया में पूरी तरह से इक्वल बनाए रखने के लिए और आपके विकास के लिए, डेवलपमेंट के लिए यूँ कह लो कि पूरी फ्रीडम दी गई है। इसमें अनुच्छेद 14, 15, 16, 17, 18 में अवसरों की समानता का जिक्र 16 में मिलता है। ये इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी, जिसमें आप कोई भी नौकरी प्राप्त करने के लिए अगर योग्यता या यूँ कह लो कि क्वालिफिकेशन रखते हैं तो अप्लाई कर सकते हैं, उस नौकरी को पा सकते हैं। धर्म, जाति, भाषा, लिंग के आधार पर आपके साथ कोई भी भेदभाव वहां पर नहीं किया जाएगा। प्रतिष्ठा अपनी आप जो इकोनॉमिक आर्थिक स्तर पर बनाए रखना चाहते हैं, अपना स्टेटस या यूँ कह लो उसको भी बनाए रखने का आपका पूरा हक है। यहाँ तक कि सरकार को कुछ निर्देश भी दिए गए हैं अनुसूचित जाति जनजाति के कल्याण के लिए, ताकि आर्थिक स्तर पर जो लोग पिछड़े हुए हैं, इकोनॉमिकली जो लोग बैकवर्ड एरिया बैकवर्ड हो गए हैं, इकोनॉमिकली बेचारे पिछड़ गए हैं, बेसिकली यूँ कह लो आर्थिक क्षेत्र में सामाजिक रूप से जो लोग पिछड़ गए हैं, पीछे रह गए हैं, उनको उठाने के लिए आर्थिक और सामाजिक रूप से वो ऊपर आ सके, उसके लिए आरक्षण जैसे प्रावधान भी किए गए हैं। तो आर्थिक क्षेत्र में प्रतिष्ठा और अवसर की समानता, ये हमारे प्रस्तावना की एक और विशेषता है पांच उद्देश्य आदर्श में। अब बढ़ते हैं हम नेक्स्ट, तो 11th क्लास नेक्स्ट है बंधुता या फ्रेटर्निटी। इस विचार को भारतीय संविधान की विशेषता या प्रस्तावना की विशेषता में आप कह सकते हो लिया गया है फ्रांस से। फ्रांस की क्रांति के वक्त नारा यही लगाया गया था, स्वतंत्रता, समानता और भाईचारा, या भाईचारा मतलब बंधुता, जिसे बोला जाता है फ्रेटर्निटी। फ्रेटर्निटी मतलब भ्रात भावना। देखो भारत जैसे देश में जहां सांस्कृतिक, कल्चरल या सामाजिक, सोशली आप देखोगे कई प्रकार की संस्कृतियां, यूं कह लो विविधता में एकता पाई जाती है। यहाँ विभिन्न धर्म के भी लोग हैं, विभिन्न भाषा के भी लोग हैं, विभिन्न संस्कृतियों के भी लोग हैं। ऐसे में सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि सारा देश मिलकर आगे चले। इसके लिए प्रस्तावना में बंधुता, फ्रेटर्निटी या जैसे शब्द का इस्तेमाल होता है, मतलब सभी लोग एक दूसरे के साथ अपनी संस्कृति, अपने धर्म, अपनी हर भाषा, ये सब लोग अपने उसको बनाकर भी रख सकते हैं, अपने पास भी रख सकते हैं और उसके बाद भी एक दूसरे के साथ मिलके रहेंगे। तो इस चीज़ का काफ़ी ज़्यादा भारतीय संविधान की प्रस्तावना में भी और संविधान में भी काफ़ी इस्तेमाल किया गया है बंधुता पर, या यूं कह लो इस्तेमाल से ज़्यादा बंधुता पर काफ़ी ज़्यादा जोर, या यूं कह लो काफ़ी ज़्यादा इसके ऊपर ध्यान दिया गया है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। तो 11th क्लास पांच उद्देश्य और आदर्श का जो लास्ट पॉइंट आता है वो आता है राष्ट्र की एकता और अखंडता। देखो किसी भी देश के लिए वो अपने नागरिकों को कितनी भी स्वतंत्रता दे, नागरिक चाहे कितना भी विकास करे, कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन उस देश का अंतिम भविष्य, ये कहते हैं लास्ट फ्यूचर टिका होता है उसकी एकता और अखंडता पर। तो इसलिए क्योंकि नागरिकों के विकास के साथ, उनकी स्वतंत्रताओं के साथ, समानताओं के साथ, न्याय के साथ, ये सारी चीज़ें नागरिकों को दी जाए, लेकिन एक चीज़ और ज़रूरी है, वो है राष्ट्र।
हमारा नेशन वो सबसे ऊपर आता है। तो राष्ट्र की एकता अखंडता बनी रहे, राष्ट्र की एकता में कोई बाधा ना बने, और तो और अखंडता, इंटीग्रिटी ऑफ नेशन। देखो, अखंडता का शब्द पहले भारतीय संविधान के प्रस्तावना संविधान में इस्तेमाल नहीं हुआ था। ये अखंडता का शब्द 1976 में ऐड होता है बयालीसवें संशोधन से। इसके बारे में डिटेल में आगे पढ़ लेंगे। बयालीसवां संशोधन, फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट 1976 में, क्योंकि उस वक्त क्या हुआ था, देश में कुछ विघटनकारी या यूँ कह लो अलगाववादी लोग या तत्व पैदा हो गए थे जो देश के टुकड़े करने के लिए आमादा हो गए थे। ऐसे में देश के टुकड़े ना हो, देश अखंड रहे, एक बना रहे, सभी लोग एकता के साथ अखंड भारत के निर्माण में काम कर सके, इस चीज के महत्व को, इंपॉर्टेंस को दिखाने के लिए अखंडता का शब्द भी जोड़ा गया और इस पर भी बहुत जोर दिया गया। यह भी भारतीय संविधान की विशेषता है कि पूरा भारत इतना बड़ा विशाल भारत है, इतनी संस्कृतियां, इतने धर्म के लोग हैं, ये सब एकता के सूत्र में भी बंधे रहें और एक अखंड भारत का निर्माण करें जो उसमें सारे लोग मिलकर एक साथ खुशी से रह सके। तो ये भी एक विशेषता इसकी आती है। विशेषताएँ होगी। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ, या यूँ कह लो कि नेक्स्ट जो प्रस्तावना का नेक्स्ट टॉपिक आता है, प्रस्तावना का महत्व, इंपॉर्टेंस ऑफ प्रियम्बल, उसकी तरफ जल्दी से चलते हैं। तो 11th क्लास अब आता है प्रस्तावना का महत्व, इंपॉर्टेंस ऑफ प्रियम्बल। इसमें पहला है संविधान का दर्शन है, फिलॉसफी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। देखो, प्रस्तावना सिर्फ संविधान का अंग या अभिन्न अंग नहीं है, ये उससे भी बहुत ज्यादा है। हमारा संविधान बहुत बड़ा, बहुत विशाल है, लेकिन इतने बड़े और विशाल होने के बावजूद संविधान के सारे दर्शन, यूँ कह लो फिलॉसफी, इसी एक प्रस्तावना में मौजूद है। लोकतंत्र, गणतंत्र, समाजवाद, पंथ निरपेक्ष, सामाजिक आर्थिक न्याय, ये सारा संविधान जो अंदर निर्मित है, बना हुआ है, ये किस दर्शन पे बना हुआ है? इसी प्रस्तावना के पूरे दर्शनों के ऊपर, on the basis of all philosophies. और कुछ नहीं है, प्रस्तावना के अंदर जितना भी कुछ है वो कहीं ना कहीं इन्हीं दर्शन या इन्हीं फिलॉसफी से रिलेटेड या संबंधित है। तो ये पूरा एक संविधान का दर्शन है, आप उसे पढ़ लोगे तो समझ जाओगे कि पूरा संविधान क्या कहना चाह रहा है आपको। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। तो 11th क्लास प्रियम्बल का महत्व, या यूँ कह लो कि इंपॉर्टेंस ऑफ प्रियम्बल में दूसरा पॉइंट आ जाता है इसके महत्व में, साहित्य का अद्वितीय नमूना, यूनिक पीस ऑफ लिटरेचर। देखो, प्रस्तावना को ठीक से पढ़ो, एक एक शब्द का इतनी परफेक्शन, इतनी बारीकी, इतनी महत्वता के साथ इस्तेमाल किया गया है कि मतलब इतने से शब्दों में आप यूँ कह लो कि बहुत बड़ा नॉलेज या ज्ञान बसा दिया गया है। एक पेज के अंदर इतनी सारी नॉलेज ज्ञान दे दिया गया है। यूँ कह लो कि जितना हमारा तीन सौ पचानवे अनुच्छेद जब बने थे, उनके अंदर क्या-क्या है वो सब इस एक पेज में पता लग जाता है। संविधान का मूल ढांचा, उसका मूल स्ट्रक्चर या बेसिक स्ट्रक्चर क्या है, इसके अंदर और क्या-क्या मौजूद है, यूँ कह लो इस पूरे एक पेज में हर शब्द का इतनी बड़ी गहराई, बड़ी डीपनेस के साथ इतना इस्तेमाल या यूज हुआ है कि ये अपने आप में एक यूनिक पीस, अद्वितीय नमूना बन गया है। इसके शब्दों के अंदर हर शब्द को इतने बड़े-बड़े मतलब निकल के आते हैं कि यूँ लगता है कि एक ही पेज में पूरा संविधान बन गया हो जैसे। तो ये क्योंकि इसके अंदर शब्द, इन शब्दों के अर्थ, मीनिंग, इंपॉर्टेंस, महत्व बहुत बड़े बन जाते हैं, इसीलिए एक एक शब्द का बड़े परफेक्शन के साथ, एक बहुत बड़ी यूँ कह लो कि सफलता के साथ इस्तेमाल किया गया। इसी कारण ये क्या बन गया, साहित्य का अद्वितीय नमूना बन गया। बहुत दिखाने के लायक है, मतलब इसे पढ़ लो तो एक बार तो बहुत नॉलेज एक ही दम एक ही पेज में मिल जाती है या ज्ञान मिल जाता है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। तो इलेवेंथ क्लास थर्ड पॉइंट आता है संविधान की व्याख्या के लिए उपयुक्त या suitable for interpretation of constitution. देखो, अगर संविधान की भाषा को लेकर, संविधान की कहीं भी किसी धारा को लेकर, धारा कह लो, आर्टिकल कह लो, कोई भी प्रोविजन को लेकर, प्रावधान को लेकर, भाषा लैंग्वेज में कोई अनक्लियरेंस है, अस्पष्टता है, या कोई डिस्प्यूट आ गया है, मतभेद आ गया है, तो उसकी व्याख्या करने के लिए, उसको इंटरप्रेट करने के लिए, या यूँ कह लो कि डिफाइन करने के लिए किस चीज को आधार या बेस बनाया जाएगा, तो किसको बनाया जाएगा? प्रस्तावना या प्रियम्बल को। मतलब इतना बड़ा संविधान है, संविधान में ऐसे ऐसे शब्दों का, ऐसे ऐसे यूँ कह लो कि प्रोविजंस, प्रावधान दिए गए हैं कि कहीं ना कहीं उसको लेकर कहीं कोई शंका या मतभेद, डिस्प्यूट होते रहते हैं, नहीं कि संविधान में जो लिखा गया है इसका अर्थ या मीनिंग ये निकलता है, नहीं अर्थ दूसरा निकलता है। ऐसे में इन अर्थों को लेकर, प्रावधान को लेकर मतभेद, डिस्प्यूट होते रहते हैं और समय-समय पर इसको लेकर मुकदमे या यूँ कह लो कि केसेस या मामले, मुद्दे, इश्यूज कोर्ट में, न्यायपालिका में जाते हैं। क्योंकि मैंने पहले भी बताया था, संविधान की व्याख्या करने का अधिकार सिर्फ न्यायपालिका, लेकिन न्यायपालिका, जुडिशरी बेस किसको बनाएगी, आधार कि भाई वास्तविक अर्थ क्या निकलता है। तो जब जब कभी संविधान को लेकर कहीं भी कोई भी मतभेद, डिस्प्यूट होगा तो आधार या बेस बनाया जाएगा प्रस्तावना या प्रियम्बल को, क्योंकि यही वो एक ढांचा है जो ये बताता है कि संविधान किस चीज पर आधारित है, बेस्ड है। तो यही एक प्रस्तावना सबसे ज्यादा महत्व रखती है, क्योंकि जब कभी कोई डाउट आएगा तो प्रस्तावना को ही डेफिनेशन या इंटरप्रिटेशन के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। अब बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ। तो 11th क्लास नेक्स्ट पॉइंट आता है, कानूनी आधार नहीं है, नॉट नो लीगल बेसिस या नॉट लीगल बेसिस। देखो, प्रस्तावना ना तो संविधान का अभिन्न अंग है, ना ही ये कोई कानून है, ना ही सरकार इसके अंदर लिखे कानून से किसी प्रकार कोई भी कहते हैं ना कि कानून है, बंध सकी है, बंधी हुई है, ना न्यायपालिका इसके धाराओं को या इसके अंदर लिखे शब्दों को कानूनी रूप से लागू कर सके। ये इन सबसे अलग है। ये आने वाली जनरेशन, नस्लों के लिए, आने वाली पीढ़ियों के लिए एक प्रेरणा, एक इंस्पिरेशन का काम करती है कि हम भविष्य में अपने देश को क्या देकर जाएंगे और भविष्य में अपने देश को कैसा बनाएंगे। ये एक प्रकार का एक ये कह लो कि इंस्प्रेरणा का एक स्रोत है, सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन है कि हमारा देश किन चीज़ों के लिए काम करेगा और किन चीज़ों पर आगे बढ़ेगा। ये सबसे बड़ी एक ऐसी मतलब प्रस्तावना एक अपने आप में एक ऐसा इंपॉर्टेंस रखती है कि संविधान के सबसे आगे है, लेकिन ये संविधान का कुछ भी नहीं है तो भी सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। क्यों? क्योंकि यही बताएगा कि भैया 50 साल पहले, 70 साल पहले हमारा जो देश बना था तब वो किन आदर्शों, किन प्रिंसिपल्स को लेकर चला था और आगे भी हम इन प्रिंसिपल्स को ख़त्म नहीं होने देंगे। इन प्रिंसिपल्स के लिए ये प्रिंसिपल्स हमारे अंदर इंस्पिरेशन, प्रेरणा का काम करेंगे, एक प्रेरणा स्रोत, इंस्पिरेशन आगे बढ़ने के लिए। फ्यूचर, भविष्य आने वाली पीढ़ियां भी आएंगी। देखो, कोई भी इंसान हो या कोई भी व्यक्ति हो, वो परमानेंट स्थायी नहीं होता। पचास, उन्नीस सौ पचास में क्या था, 2020 में क्या है, लेकिन ये आदर्श आज भी हमारे अंदर पीढ़ियों में आगे भी स्वतंत्रता, समानता, ये सब चीज़ें, न्याय, ये उस वक्त भी बहुत प्रेरणा का काम करते थे, आज भी हमारे लिए काम करते हैं और आगे भी करते रहेंगे। तो हमारा देश किन सिद्धांतों से आगे बढ़ेगा, प्रेरणा के साथ आगे बढ़ेगा, तो ये प्रस्तावना उसके अंदर, इसका लीगल बेस से ज़्यादा या यूं कह लो कोई कानूनी आधार ना होते हुए भी सबसे महत्वपूर्ण बन जाती है। तो 11th क्लास ये थे आपके सामने प्रस्तावना का महत्व। एक बात मैं ज़रूर बता दूं 11th क्लास के बहुत डीप वर्ड या गहराई वाले शब्द या मुश्किल वर्ड, हार्ड वर्ड्स आपको सुनने को मिल रहे हैं। मैं समझ सकता हूं आप 10वीं से आए हैं, 10वीं तक आपके साथ क्या मैं जानता हूं 10वीं तक के कैसे कैसे सिलेबस में आपको पास करके आर्ट्स में भेज देते हैं कि भाई सिलेबस में कोई ख़ास कठिनाई नहीं आती। मैंने देखा है 10वीं तक का जो सोशल का सिलेबस है उसमें बहुत हार्ड वर्ड्स का इस्तेमाल नहीं है, लेकिन 11वीं की political science में बता दूं इतने हार्ड वर्ड्स आ रहे हैं। मैं पूरी कोशिश कर रहा हूं उनको सिंपल करने की, सरल करने की। 11वीं की political science में इतने हार्ड वर्ड्स आ रहे हैं कि आपको उसमें पूरा ध्यान लगाना है, क्योंकि 11वीं की पॉलिटिकल मैं जानता हूं 12वीं से भी कहीं ना कहीं मुश्किल पड़ती है, इसलिए बहुत ध्यान से इन चीज़ों को पढ़ लेना। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो।